दोस्तो सब्सक्राइब बटन को दबा दें और घंटे की आठ आरके बेल घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें नमस्कार दोस्तो धर्म रह से चैन पर आपका एक बार फिर से स्वागत है आज बात करेंगे दर्सकों के प्रशन और उर्द्रसंख्ला में नए सिखवालों के बारे में तो सबसे पहले पढ़ते हैं पत्र एक साधक है उनके कुछ प्रशन है साथी साथ कुछ महात्पूर्ण तीन-चार प्रशन पूछे गए जो धार्मिक अपनास्तित रखते हैं प्रशन और काई लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं उसको भी हम लेंगे लेकिन पहले लेत हैं अमर साधक के एक प्रशनों के और उनके जवाब को देते हैं तो चलिए पढ़ते हैं पहले उनकी पत्र को कि आखिरों ने पूछा क्या है यह बात गुरुदिक्षा से पहले की है क्योंकि मैंने गुरुदिक्षा 12-4-2019 को लिया था क्रिपया करके मेरे प्रशनों के उत प्रणाम गुरुदेव मेरे कुछ प्रशन है और भी प्रशन है जो तो गुरुदेव यह है गुरुगा सब्सृति की जो किताब है वो कब तक आ रही है और अभी कितने दिन और लग सकते हैं क्योंकि आज मैं पीडिक्षा करने वाला था मगर आपकी बात की 19-10-2000 वाली व क्रिया करम करने के बाद रास्ते में वापस समसान की तरफ मुड़कर नहीं देखना चाहिए क्योंकि मैंने अपने चाचा की मृत्ति उपर में वा गया था और चाचा के शव जब जल रही थी तब मैं वहां से चलाया मगर घर आते वक्त गलती से समसान की तरफ मुड़कर क तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि दुरगाशवस्ति किताब कब तक आ रही है तो दुरगाशवस्ति किताब का किलियर डेट तो नहीं पता है लेकिन हाँ लगभग एक महीने के अंदर अंदर जरूर आ जाएगी क्योंकि यह मेरी बात हो चुकी है प्रकाशक्त है और उन्ह यह तो कहना किलियर नहीं है कि होस्ति वाली से पहले आ पाएगी कि नहीं थोड़ा मुश्किल पड़ेगा लेकिन जरूर जो है एक महीने के अंदर आ जाएगी यह किलियर है इसका तो चलिए अब अगला सवाल आपका है कि क्या किसी बगर कही सव्यात्रा में जाते हैं तो वापस पीछे मुड़ करके नहीं देखना चाहिए हां एक तरह से खासतोर से वो लोगों के लिए जो लोग साधक होते हैं उनको नहीं देखना चाहिए और बाकी लोगों को भी नहीं देखना चाहिए क्योंकि हम पीछे मुड़ के देखने का मतलब होता है भूत क्रिया को स चाहिए अब होता किया है कभी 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 आत्माएं छोड़ने fürड़ने के बाद में बड़ी परिशान हुई सी ़िए देखती है कि वह वापस नहीं होती हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि इतना अधिक लगा और इतनी अधिक इच्छा होती है उनकी कि वो चाहते ही नहीं कि उनका जो है शरीर से उनका नाता टूटे तो फिर वो रिसिदारों के पीछे-पीछे चलकर कोशिश करते हैं कि किसी तरह कोई रास्ता मिल जा जिसे वो आप वापस अपने स्रीष धारण कर सेगे हाला कि वो संभव नहीं होता है क्योंकि प्रकतिकानियम में जो चला गया फिर वो वापस नहीं आता है तो वो कोशिश यह करते हैं तब ऐसी अवस्था में अगर को उनके शरीड कोषिश करती हैं तो वो दूसरे के शरीह को घ्रैन करने की कोशिश करती हैं कढ़ी एसी परेस्तियां और चुतारों, पढ़ जाती हैं जिसकी वाज़े से उनकी शक्तियां 10 गुना य kötü गुना बढ़ जाती है तो वो उस शरीर को धारण कर लेती इसलिए कहा जाता है कि किसी भी साधना में भी और इस तरह के कारियों में भी पीछे मुड़ करके बार-बार नहीं देखना चाहिए क्योंकि पीछे मुड़ के देखने का मतलब यहाँ पर यह नहीं है कि आपके और उच्छी हावी हो ही जाएगी अगर आप मजबूत हैं, आप साधक हैं, अच्छी तरह से मजबूत हैं, आपके अंदर ऊर्जा है, तीवर ऊर्जा है भरी हुई है, तो फिर आप 20 बार मुड़ी है, पचास बार मुड़ी है, वो शक्ति उसकी सामर्ती ही नहीं है, कि वो आपके नजदीक भी आ जाए, लेकि अगर आप से गलती हो गई है, तो आप जो है, गुरु मंतर की माला जपी और उसमें संकल्प लिए, साथ साथ हवन भी कर लिजेगा, कि किवल आत्राप 9000 का ही जाप कर लिजे, और उसका फिर हवन कर लिजे, उसमें आप को ये संकल्प लेना है, कि मेरे किसी कारे की वज़े से, अगर कोई आत्म मेरे पीछे पढ़ गई है, या कोई बुरी शक्ति किसी तरह से मेरे शरी में आ गई है, यानि की कोशिश कर रही है, जो मैंने पीछे मुड़ा था, इसकी विजे से ऐसा करकर कुछ हुआ है, तो वो जितनी भी बुरी शक्तिया है, माता उन सबको मेरे जीवन से अलग कर दीजे, नश्ट कर दीजे, और यह परक्रिया करके उसके बाद आप ये जब आज का लोग प्रश्ण पोस्ते हैं, जी कि मैं चाहता हूं कि आप इसके उपर वीडिये बनाए और भठके हुए लोगों को उल्टा जो बोलते हैं उनको ज्यान मिले, तो इस संबन में उन्हें कुछ पूछने की कोशिश की है, तो चलिए जानते हैं कि आखिर उनके जो प करते थे, यह चार सवाल है, तो आप सबसे पहले बात में बता दूँँ, कि देखे जो जिसको बता दिया जाता है, या जो चीज को पढ़ा दिया जाता है, फिर वो उसी तरह की बाते करता है, वो उस पर रिसर्च नहीं करता है, यह बड़ी समस्या पहले से रही है, आज भ लेक्षा कि उली, तो सबसे पहले मैं बता दूँ, भगवायन गाम को मरियादा पुरिशोत्तम से संभोधित किया था, मरियादा का मतलब होता है, अपनी सीमा में रहना, और वो उपने सीमा में रहते थे, जब वो राजा होते थे, जब वो बेटे होते थे, तो जो भी उनक कोचा कि जब माता सीता रावर के पास रहके आई है तो क्या वो पवित्र रह गई है कि नहीं रह गई है तो उसमें उन्हें राजा की भूमी का निभाई एक राजा की भूम का ये कहती है कि वो प्रमारिद करके लोगों को बताएं और दिखाएं कि जो पत्नी वो स्विकार कर तो ये नहीं समझ पाते हैं कि अगर भगवान राम भगवान विष्णु के अवतार थे तो उनके लिए तो सब कुछ पहले से उन्हें मादम था मतसीता भी पहले ही कहते हैं अलग करती गई थी और अगनी सीता जो है वो भेज़ दी गई थी इसलिए अगनी सीता से मूल सीता को अलग करना भी अवश्यक था तो दूनों चीजों को करने के लिए वहाँ पर मा सीता की परिक्षा लेकर के एक बहाना किया गया जिसमें उन्हें अगनी पर बैठाया गया और आप स्वयम सोचिए कि बात लोग ये पूछते हैं कि अगनी परिक्षा क्यूं लिगई उनसे ये पूछे कि अगनी परिक्षा में सीता जी सफल कैसे हो गई क्योंकि अगर वो दैवी नहीं होती अगर वो शुद्ध नहीं होती तो आग में जिनको बैठाला जाएं जब होलीका बैठी थी तो वो भी भस्म हो गई थी तो आखे मातर सीता उस आग में वैट करके चीता पर वैट करके वो कैसे सफलोगे उन्हें कुछ भी अगनी चू नहीं पाई तो सवाल वहीं पर नश्ट हो जाता है तो ये तो लोगों की सुच है कि लोग चीजों को समझ नहीं पाते हैं और चूकि भगवान राम मैंने कहा उसमें मर्यादा परिश्वत्तम थे इसलिए उन्होंने उनकी बात सुनी अगर वो उनकी बात नहीं सुनते तो ये सवाल हमेशा रहता और ये सवाल हमेशा कायम रहता क्या आखिर सीता तो रावण के पास गई थी तो क्या वो शुद्ध थी और राम ने तो उसका परमार भी नहीं लिया इसलिए वो राजा का करतवे मर्यादा परिश्वत्तम बनके उन्होंने निभाया और सीता जी के परिश्वा उनको लेनी पड़ी थी दूसरे सवाल आपका पूछा है कि पहले सती पर्था क्यों होती थी ऐसा मानते थे हमारे यहां कि सती के सतीतों के काण बहुत अधिक शक्ती प्राप्त हो जाती है हलाकि यह पर्था अच्छी नहीं थी लेकिन समाज में कोई चीज़े जब चलने लग जाती हैं तो हर एक चीज़ को हम देवी देवताओं से जोड़ने लगते हैं तो स्वाभावी की रूप से जो स्वयम सती इस्तरियां थी उन्होंने अपने पती के अलावा मन वचन कर्म किसी भी प्रकार से अपने पती का त्याग नहीं किया इसी कारण जब उनकी प्रतियों की मृत्य हो गई तो कोई पर पराया पुरुष को वो देखे हैं उनके मन में कोई काम भावना जागरत हो या इस तरह की परिस्तितियों से बचने के लिए उन्होंने सोता ही अपने सरीर को सतित्तो बना करके जला लिया तो इसी लिए सति की प्रता धिरे-देर समाज में प्रचलित होने लगे अब हमारे आप अनुसरन करते हैं देवी देवताओं का तो समाज में प्रचलित होने लगा कि वो इसतरी सति मानी जाएगी या वो पवित्र मानी जाएगी जो अपने पती के प्रती ही पूरी तरह से समर्पित हो ऐसी हवस्था में सुरवात में धीरे धीरे करके कई इस्त्रियों ने स्वयम को खुदी ही जला लिया और बाद में इस चीज को समाज में इतना अधिक प्रचलित कर दिया गया कि अगर कोई इस तरी सती नहीं भी होना चाहती थी तो वो उसको इतना दवाब बना देते थे उसके उपर कि फिर उसको सती होना पड़ता था और हर वेक्ति इतना शुद्ध नहीं हो सकता, स्वभाविक सी बात है, कोई इतना मन से पवित्र नहीं हो सकता है तो लोग जबजस्ती उसे पवित्र बनाने की चक्कर में उसको सती प्रथा के पीछे ढखेल देते थे और इसी वज़े से वो इस्तिया जल जाती थी और इसका बहुत सारा वार्णन हमको देखने को मिलता है स्वयम अपनी इच्छा से सती होना अलग बात है और किसी को जबजस्ती सती करवा देना समाज ने इस तरह से चीजों को बना लिया क्योंकि हम देवी देवताओं का लगबख अनुसरण करते हैं और ऐसे ही बनने चाहते हैं तो यह एक बुरी पर्था थी और धीरे देर करके बाद में इसको जो है लाड विलियम बेंटिंग और बहुत से अंगरी जी उन्होंने उससे पहले बहुत अकबर के समय में अकबर ने भी और उससे पहले भी कई राजा माराजा हुए उन्होंने इस सब चीजों को बंद कर लेकिन समय ऐसा था कि इस्त्री हमेशा अबला मानी गई है ऐसी हवस्था में जब इस्त्रियां खुले में रहेंगी तो कोई भी पुरुष आ करके उनके साथ बुरा कुछ कर्म कर सकता है और वो अपनी रक्षा नहीं कर पाएंगे इसलिए यही सब ज्यादातर समाज में प्र विदेशी थे तो देखिए आर्य विदेशी मानना ये मेरे इसाब से सही नहीं है क्योंकि कारण ये है कि बॉंडेजरी यां तो हमने विखित पूरी धर्ती जो है हमारी एक थी और हमारा सनातरधर्म पूरी धर्ती पर फैला हुआ था तो हम कैसे कह सकते हैं कि आरे विदेशी थे पहली बात तो यही है दूसरी बात यह है कि हाँ वो ठंडे प्रदिसों में रहते थे इस वज़े से जब मैदानी छेतरों में आते थे तो उनके ब्रह्मण को हम मान सकते हैं कि उनका ब्रह्मण कार्य था वहां से यहां आना यहां से फिर हिमाले की तरफ या और उपर के जितने देश हैं उनकी पूरा खंड है जिसे भारत खंड बोले जाता है तो वह सारा का सारा बांडरी के नियंतर में नहीं था कोई बांडरी नहीं थी बांडरी आज की देन है आज जब छोड़े चोड़े देश बनते जा रहे हैं तो नहीं नहीं बांडरियां पैदा हो रहे हैं नहीं नहीं बात में सिर्फ पैदा हुआ वही जो है यहां का मूल निमासी है ऐसा भी नहीं कह सकते हैं कारण यह है कि क्या भगवान में सिर्प धरती चुनने लिए कि भारत की जगए को नक्षा बना करकर वेज जा था ऐसा नहीं है उन्होंने जब इंसान को पैदा किया होगा तो पर्त् या कोई भी किसी और सोच को मान लेता है और फिर हो वो कहते हैं कि यह तुम्हारा इलका है, मेरा इलका है, इससे पहले करें यह वैसे, यह अलग desaf لलग चीजें हैं। देखिए पूजा है सारी जगे हो रही थी इश्वर की पूजा हर जगे पूरे संसार बार में हो रही थी तो हम अलग कैसे हो सकते हैं सिर्फ रहने की वज़े से हम अपनी बॉंडरी बना लिए बाद में और अपने देश बना लिए आज तो बॉंडरी आज पैदा हो गए वैसे हमारी धर्थी पूरी की पूरी है और आज का नहीं यह वसुधेव कोटंबकम की जो बात है वो हमारे वैदि ग्रंथों में लिखे की वही तो मतलब ही होता है कि पूरी धर्थी हमारी अपनी यह तो फिर आरे विदेशी कैसे हो सकते है दूसरी बात है अब आखरी सावल आपका था कि आरे हमला करते देखिए, गोधन के लिए सबस्टार आडाई होती थी, आरें के बीच में कहा जता था कि गोधन यानि गायों को लेकर सबस्टार आडाई होती थी, हमला करने से मतलब यहां पर यह नहीं है कि कोई देशी के ऊपर हमला कर रहा है या गोरह हो जाएगा और जो गरब। आज काले कैसे हो गए उन्हें तो उतना ही गोरा होना चाहिए था जितने विदेशी लोग गोरी होते हैं पर वो नहीं है उतने क्योंकि हमारे उपर धूप पड़ रही है तो जहां पर भी अब अफरीका में कोई रहने लगे कोई विदेशी विक्ति भी हो कितना भी गोरा हो अगर वो चार पीड़ी, पांच पीड़ी, दस पीड़ी अगर वहाँ पर रहता तो वो काला पड़ जाएगा क्योंकि अफरीका में पूरी धूप पड़ती है तो रंग का कोई मतलब नहीं अब रही बात अपने-अपने कभीलों की अगर किसी ने अपना कभीला बनाया हु गायों को यह मन जाता था कि यह दूद भी देंगी भोजन भी देंगी और सारी चीजे यह दे देती हैं गाय के गोबर से लेकर के गाय के हर एक चीज का उपयोग होता था इसलिए गायों को लेकर के युद्ध होते थे तो इसलिए वहाँ पर युद्ध होते थे अब उनसे जीनाहेद द्रावेट और भी हमिलाई करते थे और यहां मुन लिवास जिनको इनरे कोई यहां पर इंपती ऑन और द्रॉपी Ce हुआ और हमेशा रहने वाली है क्योंकि सब को कुछ न कुछ चाहिए और अपनी सुख सुविधाएं शक्तियां धन सब्मदा हर रेक्ती बढ़ाना चाहता है तो यह समाल भी यहां पर खारीज हो जाता है कि आरे जो हमला करते थे और यहां के लोग तरीके का रूप सरूप होता है, उनके चेहरे की बनाट थोड़ी से अलग होगी, यानि कि हर अलग अलग थोड़ा सा है, क्योंकि जैसी परिस्तिती में रहराव ऐसे ही बन जाता है, तो यहां पर कोई अलग नहीं है, अलग मानना, सोचना, एक ऐसी गलत सोच है, जिसका कोई आधार नहीं है हम सभी एक हैं और इश्वर की सब के सब संतान हैं हमें यही सोचना चाहिए आध्यात्म की और भी बड़े यही सब का प्रयास होना चाहिए तो यह थे आपका दिन मंगल में हो धन्यवाद